दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। दोस्तों, इस बार जो है Indian Air force की तरफ से आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ रही है। तो आज मैं इस वीडियो में Indian Air force में आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करूंगा, जहां पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो है परमानेंट वैकेंसी है, तो इसके रिगार्डिंग आज हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो यहाँ पे हम सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपको बताएंगे, कहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर होगा, क्या पैटर्न होगा, कितने सैलरी मिलेगा, क्या प्रमोशनल स्कीम है, ये सारी चीज़ों को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिए, अगर पसंद है जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा। सो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे आपको बता दें दोस्तों कि आपको हमारे चैनल में और भी बहुत सारे फ्रेशर्स की वैकेंसीज मिल जाएंगी। आप जो है हमारे चैनल को फॉलो अप कीजिए और डेली जो है वीडियो अपलोड होते हैं, आप जो है उन वीडियो को देखिए, आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगी। सो दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे। तो बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे Indian Air force के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता दूँ। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट है, मिनिमम जो है आपके पास टेंथ पास होना चाहिए, ट्वेल्थ पास और डिप्लोमा अगर कर रखे हैं आप तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो मतलब यहाँ पे और है, अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से तो भी आप फिलअप कर सकते हैं। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है किसी भी ब्रांच में तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। Then दोस्तों यहाँ पे फाइनल ईयर के डिप्लोमा वाले भी कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे मेंशन है। मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ कि जो फाइनल ईयर वाले कैंडिडेट हैं वो भी फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे और क्या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, ये जो फॉर्म है इसको फिलअप करने के लिए आपको जो एप्लीकेशन फ़ी लगेगी दो सौ पचास रुपये का जो है एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे रहेगा। Then दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए, ये फॉर्म जो है ओनली अनमैरिड मेल कैंडिडेट ही फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो फॉर्म है सिर्फ अनमैरिड मेल कैंडिडेट के लिए है। यहाँ पे जो एज लिमिट रखी गई है दोस्तों 18 अप्रैल 2021, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर दिया गया है। Then दोस्तों यहाँ पे अगर एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पे 16 जनवरी 2001 से लेके 29 दिसंबर 2004 के बीच में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है या फिर आप इसमें बॉर्न हुए हो तो आप जो है यहाँ पे एलिजिबल हो। तो यहाँ पे अगर कहा जाए तो मैक्सिमम जो एज लिमिट है 21 साल रखी गई है। दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसी आ रखी है अगर उसके बारे में बात की जाए कौन सी पोस्ट आई हुई है, तो दोस्तों यहाँ पे जो है तीन प्रकार की जो है वैकेंसी निकल रखी है। अगर आप देखोगे यहाँ तो यहाँ पे जो पहली वैकेंसी निकली है दोस्तों, जो ट्वेल्थ पास के कैंडिडेट हैं या फिर जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है किसी भी ब्रांच से, तो यहाँ पे देखिए किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, अगर आपने साइंस साइड से फिजिक्स मैथ इंग्लिश आपके सब्जेक्ट है ट्वेल्थ में, तो आप जो है मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज लाए हुए हैं तो आप जो है यहाँ पे एलिजिबल हो। यहाँ पे चाहे आप, अ, डिप्लोमा किसी भी ब्रांच से किए हो या फिर फाइनल ईयर डिप्लोमा में हो तो भी जो आप फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हो। तो पहली वैकेंसी दोस्तों यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो वैकेंसी निकली है ग्रुप एक्स मैन के लिए है, यहाँ पे इंस्ट्रक्टर ट्रेड के लिए वैकेंसी है। Then दोस्तों ग्रुप बाई के लिए बात किया जाए तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्वेल्थ पास के कैंडिडेट जो हैं फॉर्म के लिए फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो ये वाली पोस्ट है ग्रुप बाई वाली पोस्ट, इसमें जो है साइंस रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आपका कोई भी स्ट्रीम है तो भी जो है आप फॉर्म को यहाँ पे एलिजिबल हो फॉर्म को फिलअप करने के लिए। फिफ्टी परसेंट जो है दोस्तों यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन रखा गया है और आपके टेंथ में जो है इंग्लिश लैंग्वेज जो है होना ज़रूरी है। Then दोस्तों अगली जो वैकेंसी है अगर उसकी बात किया जाए तो group by medical assistant trade only के लिए है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ट्वेल्थ क्लास के कैंडिडेट जो ट्वेल्थ पास हैं साइंस वाले कैंडिडेट, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी और इंग्लिश जो है उनके ट्वेल्थ में है और फिफ्टी परसेंटेज है तो यहाँ पे वो फॉर्म के लिए ग्रुप वाई के लिए एलिजिबल हो। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो एक्स वाली पोस्ट है, इसमें जो है डिप्लोमा ट्वेल्थ के दोनों कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। वाई के लिए सिर्फ देखते हैं ट्वेल्थ के कोई भी कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जो ग्रुप वाई मेडिकल असिस्टेंट है, इसमें जो है ट्वेल्थ साइंस के कैंडिडेट जो हैं एलिजिबल है। तो ये कुछ इस प्रकार का यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया है। देन दोस्तों यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोट लिखा गया है कि जो डिप्लोमा वाले होल्डर वाले कैंडिडेट हैं वो जो है ग्रुप एक्स ट्रेड ओनली के लिए फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आप जो है इनमें से किसी एक ही को फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है पहला फेज़ वन होगा जिसमें ऑनलाइन टेस्ट होगा। यहाँ पे अगर आप देखा जाए तो ग्रुप एक्स और वाई दोनों के लिए जो है यहाँ पे एग्जामिनेशन पैटर्न रखा गया है। तो यहाँ पे जो एग्जामिनेशन पैटर्न रखा गया है दोस्तों, एक घंटे का यहाँ पे पेपर होगा और इसका जो सिलेबस रहने वाला है उसमें इंग्लिश लैंग्वेज के, फिजिक्स के, मैथमेटिक्स के जो twelfth C B S E board pattern syllabus है उससे जो है क्वेश्चंस यहाँ पे बनेंगे। ग्रुप वाई की बात की जाए दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पैंतालीस मिनट का जो है यहाँ पे टेस्ट होगा जिसमें दोस्तों इंग्लिश रहेगी जो ट्वेल्थ का सिलेबस होता है। इसके साथ साथ दोस्तों रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन जो है यहाँ पे पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे लगभग आप देख रहे हो काफ़ी अच्छा मौका है आपको। जो ग्रुप सी वाली पोस्ट है जिसमें आप बोथ एक्स और वाई ट्रेड के लिए अगर आपने फिलअप किया है तो यहाँ पे 85 मिनट्स का जो है पेपर होगा और पेपर में जो आएंगे क्वेश्चंस दोस्तों वो इंग्लिश लैंग्वेज से, फिजिक्स से, मैथमेटिक्स से आएंगे। इसके साथ साथ दोस्तों रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस यहाँ पे रहेंगे। देन दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है, पॉइंट टू फाइव का जो है निगेटिव मार्किंग है। ये जो है स्टेज वन है। देन दोस्तों स्टेज टू देखिए इसमें क्या रखा गया है। स्टेज टू में दोस्तों आपका जो है यहाँ पे एक एसएसबी टाइप का जो है आ, कह सकते हो आपका जो है यहाँ पे देखोगे तो स्टेज टू में दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। देन दोस्तों अगर बात किया जाए यहाँ पे स्टेज थ्री जो है आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट है, जिसमें आपको पुशअप वगैरह, स्किट वगैरह और रनिंग वगैरह यहाँ पे आपको फिजिकल टेस्ट में पास करना पड़ेगा। तो ये सारे चीज़ जो है फिटनेस के लिए ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बता दूँ 1.6 किलोमीटर है दोस्तों जो आपको छः मिनट तीस सेकंड में पूरा करना है। इसके साथ दोस्तों आपको 10 पुशअप, 10 सिटअप, 20 स्क्वाट्सअप जो है यहाँ पे फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट यानी कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट को पास करने के लिए रिक्वायरमेंट है। देन दोस्तों ये तो इसका ए, सारे सिलेक्शन प्रोसीजर हो गए। अब मैं इसको बता दूं कि इसमें सैलरी वगैरह कितना दिया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी है बहुत ही अच्छा आपको सैलरी पैकेज दिया जा रहा है। यहाँ पे जो है एयरमैन पोस्ट के लिए जो है आपको सिलेक्शन किया जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों तो क्या क्या फैसिलिटीज़ मिल रही है। तो यहाँ पे देखा जाए दोस्तों आपको स्टार्टिंग में जो है जैसे कि यहाँ पे दिया गया है आपकी स्टार्टिंग में जो है ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग होने के बाद जो है आपको डिप्लॉयड कर दिया जाएगा। और यहाँ पे जो सैलरी रहने वाली है दोस्तों वो उसमें जो है सैलरी तैंतीस हज़ार पर मंथ जो है सैलरी रहेगी। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ जो यहाँ पे दी जाएगी। देन दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता दूँ ट्रेनिंग के दौरान जो है आपको चौदह हज़ार छः सौ पर मंथ जो है मिलेंगे एज ए स्टाइपेंड। जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पे तैंतीस हज़ार देखिए आपको मिलेगा, तैंतीस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा। इसके साथ और भी बहुत सारी सुविधाएँ जो यहाँ पे मिलती है। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे मौका है दोस्तों, अगर आप फिलअप करना चाहते हो तो ज़रूर फिलअप कीजिए। देन दोस्तों अगर और भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जैसे कि इसके एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में बात कर लें तो दोस्तों जब आप इसको फॉर्म को अप्लाई करोगे तो आपको जो है पांच एग्जामिनेशन सेंटर वहाँ पे पूछे जाएंगे, तो उसमें से जो चॉइस दोगे वही जो है आपको वहीं पे जो है आपका एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। तो लगभग ऑल ओवर इंडिया जो है इसका एग्जामिनेशन सेंटर रहने वाला है। कैसे अप्लाई करना है, कब से फॉर्म जो है स्टार्ट होगा, ये सारी चीज़ उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो दोस्तों ये जो फॉर्म है आपका बाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से जो है स्टार्ट होगा। तो आप बाईस जनवरी से जो है इसकी ऑनलाइन ये स्टार्ट होगी फॉर्म को फिलअप करने के लिए और सात फरवरी दो हज़ार इक्कीस रहेगी। दोस्तों मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग अगर जैसे ही ये फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो जाता है तो आप जो है फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा, देर मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों पिछली बार जो वैकेंसी आई थी उसमें भी बहुत से कैंडिडेट ने ऐसा किया था, लास्ट टाइम जो है वैकेंसी फिलअप किया था, लेकिन दोस्तों सर्वर डाउन हो गया था। तो ऐसा मत कीजिएगा, आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा जैसे ही इसका ऑनलाइन स्टार्ट होता है। कहाँ से आप ये नोटिफिकेशन और कैसे अप्लाई करेंगे तो आप ये जो वीडियो है उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए, वहाँ पे जो है आपको लिंक दिया हुआ है क्लिक here to apply पे, आप वहाँ पे अप्लाई कीजिए, आपको जो है वहाँ से ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप कर सकते हो और वहाँ से जो है दोस्तों इस नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हो। बाकी दोस्तों अगर आपको और फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप जो है यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे फ़ोन नंबर भी दे रखा है, क्वेरीज नंबर भी दे रखा है, आप जो यहाँ से संपर्क डायरेक्ट कर सकते हो। देन दोस्तों अगर आपके मन में और भी कुछ डाउट्स हैं तो आप हमें भी कमेंट कर सकते हो, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने के लिए बात ही हैं दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, एक बार फिर से बता दूँ, यहाँ पे सिर्फ मेल कैंडिडेट ही फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी इस वैकेंसी रिगार्डिंग मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। आशा करता हूँ दोस्तों आपके लिए यूज़फुल काफ़ी होगा ये इन्फॉर्मेशन। इसी तरह हमारे चैनल को नई नई वैकेंसीज़ के लिए अगर आप चाहते हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो आप जो है हमारे चैनल को फॉलो अप कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है हर दिन जो है आपको बहुत ढेर सारी इन्फॉर्मेशन जो है मिलती है। इसके साथ साथ दोस्तों आपको एग्जामिनेशन पैटर्न भी हम जो है बताते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ नई इन्फॉर्मेशन। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening. जय हिंद, जय भारत।